श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। कैसे हैं दोस्तों? आशा करती हूँ आप लोग बिल्कुल सही स्वस्थ होंगे। तो आज आपके लिए बहुत ही खास उपाय लेके आई, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं मच्छमणि। ये बहुत ही अच्छी मणि है। अगर आपको भी आर्थिक समस्या से गुजर रहे हैं, आपके पास भी धन नहीं है, आपका व्यापार बंद गया है या आपकी कुंडली में आपको राहु परेशान कर रहा है और आपको राहु दोष की वजह से आपका बिजनेस नहीं चल रहा, व्यापार सही नहीं है, धन की प्राप्ति नहीं हो पा रही, आपके हर एक काम में अड़चन आती है, तो आप मच्छमणि का पैंडल बनवाकर धारण कर सकते हैं। इससे राहु की शांति होती है। राहु दोष जो हमारी कुंडली में हमें परेशान करता है वो एकदम शांत हो जाता है और राहु बलवान होता है। इससे हमारे सभी कार्यों में जो अड़चन आती है वो एकदम ठीक होने लगती है। तो आज इसके बारे में ही आपको बताऊंगी कि मच्छमणि कौन-कौन से व्यक्ति पहन सकते हैं और इसके क्या लाभ होते हैं, इसका क्या फ़ायदा होता है और मच्छमणि कहाँ मिलती है, मच्छमणि होता क्या है। तो आज आपको यही मैं बताने वाली हूँ। और इससे पहले कहना चाहती हूँ, जो भी मेरे चैनल पे आते हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना बेल आइकन बटन के साथ, कि ऐसे कुछ खास उपाय जो लेके आती हूँ आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन के साथ वीडियो मिलती रहे, आप सबसे पहले वॉच कर सके। और अगर अब तक मेरी वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कर लेना। तो मच्छमणि के बारे में हम बात कर रहे थे, तो मच्छमणि कहाँ मिलती है और ये कौन सी मणि है। मच्छमणि कोई साधारण रत्न नहीं है, जैसे कि स्टोन है तो कोई भी साधारण नहीं है, बहुत ही बहुमूल्य है, बल्कि यह बहुत ही दुर्लभ मणि है। इससे पहनने वाले व्यक्ति के जीवन में हर प्रकार का तनाव मुक्ति होता है, हर प्रकार का तनाव जो कष्ट चल रहा होता है उससे मुक्ति मिलती है। कोई भी आर्थिक समस्या धन को लेके प्रॉब्लम चल रही होती है वो एकदम धन मिलने प्राप्त लगता है, क्योंकि ये अपने आप में बहुत ही शक्तिशाली मणि है और कोई भी व्यक्ति इसको धारण करता है तो उसका जीवन एकदम खुशहाल बन जाता है। और ये राहु ग्रह की जो बाधा चल रही होती है उसका भी निवारण अचूक उपाय है। मछलियों के अंदर कई रंग के पत्थर बनते हैं जो बेशुमार धन और देवताओं का आशीर्वाद होता है। पति पत्नी में अगर झगड़ा चलता है या परिवार में कोई भी लड़ाई झगड़े चलते हैं, पारिवारिक जीवन वैवाहिक जीवन अच्छा नहीं चलता, तब भी मच्छमणि काम करती है। मच्छमणि का जो आप धारण करते हैं तो इससे वैवाहिक जीवन की सारी समस्याएं ख़त्म हो जाती हैं और साथ ही साथ आपका सुखमय जीवन, सुख शांति, घर परिवार अच्छा चलता है। मच्छमणि को कब आप धारण कर सकते हैं? मच्छमणि को आप धारण करने के लिए शनिवार की सुबह प्रातःकाल सुबह नहा धोकर पूजा स्थल पर पूर्व दिशा की तरफ मुख कर कर बैठ जाएं। मच्छमणि को एक साफ पात्र में गंगा जल या कच्चे दूध में डुबोकर रखें। ग्यारह बार ओम राह राहुवे नमः, ओम राह राहुवे नमः, इस तरीके से राहु देव का मंत्र करें और इसका जाप करते हुए मच्छमणि को साफ और साधारण जल से फिर धो लें। धोने के बाद आप इसको शनिवार की सुबह प्रातःकाल पे आप इसे धारण कर सकते हैं। जैसे आप इसे धारण करेंगे वैसे ही 24 घंटे में इसका काम शुरू हो जाएगा। ये आपको बेशुमार दौलत प्रदान करेगा और सभी का आशीर्वाद, राहु का आशीर्वाद, राहु देव का आशीर्वाद आपको प्राप्त होगा और इससे आपके राहु देव भी पसंद होंगे और साथ ही साथ आपकी कुंडली में जो राहु खराब चल रहा होगा, महादशा चल रही होगी, राहु एकदम शांत हो जाएगा। आपके सारे कार्य में जो अड़चन चल रही थी एकदम अड़चन दूर होने लगेगी। आपका व्यापार भी अच्छे से चलेगा, धन की भी आप धन दौलत की भी कमी नहीं होगी और आपका घर परिवार भी अच्छे से चलने लगेगा। ये मछलियों के सिर पर पाई जाती है मच्छमणि और मच्छमणि मोती के बिल्कुल आकार का होता है और पत्थर की तरह एकदम जैसे ये मोती जैसे होता है सफ़ेद वाला, बिल्कुल ही वैसे ही ये भी सफ़ेद रंग का होता है पत्थर की तरह और दिमाग की शेप में ये बना रहता है। मछली की खोपड़ी में, मस्तिष्क में पाया जाता है। मस्तिष्क के हिस्से में ये चीज़ बिल्कुल ठीक सामने रहती है। इसको निकाला जाता है, निकाल के फिर इस मच्छमणि का उपयोग में लिया जाता है। तो ये बहुत ज़्यादा ही बहुमूल्य रत्न है। इसे चांदी में पैंडल में मोती की तरह सफ़ेद पत्थर की तरह रहता है वास्तव में, और ये बिल्कुल ही पैंडल में चांदी में ये शुभ माना जाता है और इसे चांदी में जड़वा कर पैंडल की तरह फिर इसे पहना जाता है और इससे ही बहुत ज़्यादा आपको फ़ायदा होता है। आपकी कुंडली के हिसाब से आपको नज़र दोष से बचाता है, आपको तंत्र मंत्र से बचाता है। और ये जैसे कि किसी ने आपके ऊपर तंत्र मंत्र कर दिया हो, उन सब चीज़ों पे ये आपकी रक्षा करता है, आपके ऊपर कोई भी नेगेटिव एनर्जी नहीं आने देता। तो इसलिए भी इसे धारण किया जाता है। अगर घर पर किया कराया है या आपके घर में कोई भी चीज़ जैसे कि काली शक्तियों का वास हो, नेगेटिव एनर्जी है, वास्तु दोष है, तो ये उन सब चीज़ों पे भी काम फ़ायदा करता है। तो आपने इसे करना क्या होता है, जैसे कि आप इसके ग्यारह पीस ले लें, सात पीस ले लें या पाँच इसके पीस ले लें। लेने के बाद इसको बिल्कुल सेंटर टेबल पे एक छोटी सी चांदी की कटोरी आप छोटी सी ले लें, उसमें ग्यारह पीस या सात पीस या आप नौ पीस उसमें रख कर ये मच्छमणि आपने अपने घर में जैसे आप रखेंगे, इससे कभी भी काली शक्तियों का वास घर में नहीं होता, कभी भी इससे वास्तु दोष नहीं होता, कभी भी किसी का किया कराया काम घर पर नहीं करता। तो इस तरीके से आप अपने घर में भी इसको रख सकते हैं और आपके अपने शरीर पर धारण इसे पैंडल में चांदी में करके पहन सकते हैं। तब भी आपके ऊपर कभी भी नज़र दोष काम नहीं करेगा, कभी किसी का किया कराया काम नहीं करेगा, कभी भी आपको काली शक्तियों का वास जो हो जाता है शरीर पे, वो चीज़ें भी नहीं होंगी। और हमेशा आपका जो घर परिवार में आपकी बात कोई नहीं मानता होगा, वो बात भी आपकी मानने लगेगा। और आप व्यापार नहीं सही से, जैसे मन नहीं लगता, नज़र दोष रहती है या आपका ध्यान नहीं लगता, तो वो सब चीज़ें आपकी ठीक होने लगेगी। आप अपने सुबह प्रातःकाल पे सुबह उठ के नहा धो के फ्रेश हो जाएंगे, आप अपने व्यापार पे अच्छे से ध्यान दे सकेंगे। आपका जो ग्राहक आते होंगे वो आपसे आकर्षित होंगे और आपका व्यापार भी अच्छे इससे चलता है और इससे धन लक्ष्मी की भी अच्छी प्राप्ति होती है। तो मच्छमणि इस तरीके से आप धारण कर सकते हैं। और इसके लिए अगर और भी ज़्यादा अधिक जानकारी चाहिए होगी तो स्क्रीन पे नंबर दिए हुए पे आप संपर्क कर सकते हैं, व्हाट्सअप भी कह कर सकते हैं। और कहते हैं कि संगार मंथन में नौ अद्भुत मणि निकली थी। जब समुद्र मंथन हुआ था किसी टाइम पे, तब इसमें नौ मणि निकली थी। उनमें से एक ये भी कच्छमणि भी है, जो पत्थर की तरह एकदम मणियों में एकदम बहुत ज़्यादा अद्भुत और बहुत ज़्यादा बहुमूल्य ये भी रतन माना गया है मच्छमणि। और इसके ग्रह, जो भी हमारी कुंडली में जो ग्रह होते हैं, उसके अनिष्ट को शांत करने के लिए भी इसको पहना जाता है। जो भी हमें ग्रह कोई भी कुंडली के हिसाब से परेशान करता है, तब भी हम उसकी शांति के लिए इसको पैंडल में धारण करके या अंगूठी में धारण करके चांदी में आप अपनी उंगली में धारण कर सकते हैं। इससे आपका बहुमूल्य बहुत ही ज़्यादा बुद्धि बढ़ेगी, आपका सामाजिक समाज में बहुत ज़्यादा वृद्धि होगी, आपका बल बढ़ेगा, आपकी मान प्रतिष्ठा बढ़ेगी, आपका सम्मान जो भी आपने खोया होगा कभी लाइफ में, वो सब चीज़ें भी मिलती हैं। क्योंकि राहु हमारा ऐसा होता है जो अगर इसकी महादशा चल रही होती है तो हमारा मान सम्मान सब कुछ राहु खराब कर देता है, तो वो सब चीज़ों में सही करेगा। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें।